दिल्ली में बाढ़ के पानी पर छाती पीटने वाले GUJRAT मॉडल की धज्जियां उड़ने पर खामोश हैं दोस्तों, क्योंकि यहाँ बात उस GUJRAT की हो रही है जिससे खुद देश के प्रधानमंत्री जी यानी पीएम नरेंद्र मोदी जी आते हैं। इसी GUJRAT से देश के गृह मंत्री शाह जी भी आते हैं और मोदी मंत्रिमंडल में ऐसे कई अनगिनत नेता हैं, ऐसे कई अनगिनत मंत्री हैं दोस्तों जो कि GUJRAT से ही आते हैं। शायद इसलिए GUJRAT पर बात ना हो रही हो, पता नहीं। जगह जगह GUJRAT मॉडल की शेखी बघारने वाले पीएम नरेंद्र मोदी जी से लेकर हर नेता को शायद अब सांप सूंघ गया है। चलिए वो तो नहीं बोल रहे हैं, उनकी सरकार है, उनकी पार्टी है तो बेइज्जती होगी, लेकिन वो तो खामोश है ही। दिल्ली में सूखी सड़क छोड़कर पानी में कूदकर डुबकी लगाने वाले क्रांतिकारी पत्रकारों की भी जुबानें सिल गई हैं दोस्तों अचानक से, मालूम नहीं क्यों, क्योंकि ये दिल्ली तो है नहीं दोस्तों जिस पर बोला जाए, ये दिल्ली तो नहीं है ना, ये तो भाई GUJRAT है। शायद कुछ बोला तो कोई नाराज हो जाएगा, कौन नाराज हो जाएगा इसका अंदाजा आप लगा लीजिए दोस्तों। अहम
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज्जतदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरल कैफ बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरका परस्तों की फ़िरका परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मॉब लिंचरों की मॉब लिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन लुटेरों की लूट से, इन दहशतगर्दों की दहशतगर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरल कैफ बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आपको वाकिफ़ कराया जा रहा है। बहरल कैफ ये देश से ही जुड़ी खबर होगी जो शैंग GUJRAT के नाम से मशहूर है, जो पूरा एक्सपोज हो चुका है। थोड़ा सी बारिश क्या आई, इनके जितने जो दिखावा करते थे, जो हथेली में चांद दिखाते थे, इन सारे चीज़ों का पोल खुल गया है। अब ये ना बोलने के लिए इनके पास कुछ है, ना बताने के लिए कुछ है, ना झूठे वादे करने के लिए कुछ रहा। और यहाँ से आते हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री भी यहीं के, उसके बाद हमारे देश के वज़ीर दाखिलिया भी यहीं के। बहरहाल आप देखिए किस तरीके से गाड़ियाँ तीरते हुए जा रहे हैं, किस तरीके से पुलें गिर रहे हैं, दुकानें बह रहे हैं, दुकानों का सामान बह रहा है और घरों में, होटलों में पानी किस तरफ से बह रहा है। ये सारा ड्रेनेज सिस्टम आप लोगों को पता चल चुका है, आप लोग देख चुके हैं। और ये आप लोगों को ये भी पता है कि कितने साल से एमसीएच भी इनके इख्तिदार में है, यानी इनकी सरकार है और एमसीएच पे इनका कब्जा है, मेयर इनका है। उसके बावजूद ये हालत है GUJRAT की।
एक स्टेडियम को छोड़कर वो भी बेंच कोई और रखे थे, फ़सल कोई और उगा लिए। फ़सलें कोई और काट लिए, उगाने वाले दूसरे है। और नाम क्या रखे आप लोग ये चीज़ का भी पता है। जो हमारे देश का सबसे बड़ा स्टेडियम है कहते, वो नाम जो है सो क्या रखे नाम स्टेडियम का, आप लोगों को अच्छी तरह पता है। बहरल के बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, ये सारे पोल खोल चुके हैं और इनके पर्दे फाश हो चुके हैं, इनके घिनौनी चेहरे बेनकाब हो चुके हैं। आप ये पूछना चाहेंगे, आप लोगों के दिमागों में ये चीज़ चल रही है, ऐसा क्या हुआ? अब ये बताऊँ मैं आप लोगों को, ऐसे क्या नहीं हुआ ये देखिए आप। अभी वहाँ पे गरीब तबका जो मिडिल क्लास लोग होते हैं, उनके बच्चे घरों में तीर रहे हैं, उनके घरों के अंदर तीर रहे हैं, बच्चों को सोने के लिए जगह नहीं है, जाके छतों पे सोएँगे बोले तो बारिश पड़ रही है तो किधर से सांस लेंगे? तो लोग आश्रमों का रुख कर रहे हैं, आश्रमों में पूरा पानी घुस चुका है। ये हालत बद से बदतर होती जा रही है, लेकिन इसके ऊपर किसी के पास एक मिनट का टाइम नहीं है ताकि बोल सके या कुछ दिखा सके, कोई रास्ता बता सके। लोग भूख से मर रहे हैं, लोगों के पास कपड़ा नहीं है पहनने के लिए, लोग लंगे हैं। यानी ये हाल है GUJRAT का। अब इसके ऊपर बोलने के लिए गोदी मीडिया तो खैर हमेशा कतराती है, इनके ऊपर ना बोलती है ना कुछ बताती है, क्योंकि सच्चाई से और हकीकत से इसका दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है, इसका कोई लेना देना नहीं है। तो मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, ये हमारी जब से गोदी मीडिया नौ साल से जो रोल अदा कर रही है, ये बराबर इनके साथ ये भी जिम्मेदार है। अगरचे वक्त के रहते हुए ये झूठी वाहवाही जो करते हैं ये लोग, अगरचे ना करें, इनसे सवाल किया जाए कि तुमने देशवासियों के लिए और देश के लिए क्या किया और क्या कर रहे हैं और तुम्हारी आगे की प्लानिंग क्या है, तो कभी ये इतना गलत हमारे साथ नहीं होता। आज देखिए हमारे देश की इकोनॉमी देखिए, महँगाई देखिए, बेरोजगारी देखिए, दुनिया में पहले मुकाम पे आ चुके हैं महँगाई के मामले में। अब हमारे पास टमाटर की कीमत जो दस रुपए किलो थी वो कहीं जाकर एक सौ पचास रुपए किलो हो चुकी है। <coughs> और जो अदरक चालीस रुपए पचास रुपए किलो मिलता था, अब वो साढ़े चार सौ चार सौ रुपए तजवीज़ कर गया है। अब ये जो हम खाली पेट्रोल के लिए चीखते थे, चिल्लाते थे, बताते थे, बोलते थे, अब पेट्रोल से भी दोहरी कीमत टमाटर की हो चुकी है। और आगे आगे देखिए होता है क्या, ये वक्त वो वक्त दूर नहीं है जब आदमी आदमी का गोश्त खाने पे मजबूर हो जाएगा, जिसको खाने के लिए कुछ नहीं रहेगा। क्योंकि मजदूरी दिन भर आदमी करता है तो चार साढ़े चार सौ रुपये मिलती है, जो अपने डेढ़ किलो टमाटर नहीं लेके जा सकता घर को।
जो घर को डेढ़ किलो टमाटर नहीं ले जा सकता। और इससे बड़ी हमारे को बेइज्जती और क्या चाहिए? जिसके घरों में मासूम बच्चे हैं, वो भूखे सो रहे हैं। पीने के लिए दूध नहीं है तो माएँ जो है सो उनको बाटली में पानी देती है और या छाछ मिला के देती है ताकि बच्चे वाइट वाइट पीने की आदत हो गई। दूध पीने की आदत हो गई, दूध का मज़ा चेंज है बोल के शक्कर मिला के दे देती है, जिसके पास शक्कर है। ये हालात पैदा हो चुके हैं देश में। लेकिन इसके ऊपर किसी के पास वक्त नहीं है बोलने का या सच्चाई दिखाने का या हकीकत दिखाने का और इनके घिनौनी चेहरे बेनकाब करने का, इनको एक्सपोज करने का, किसी के पास वक्त नहीं है इन चीज़ों का। हम हम हक की बात करते हैं, सच बोलते हैं, इसलिए हम बड़े चुपते हैं। लेकिन ये चुपने दो हमको मंजूर है, क्योंकि हमको चाहिए तुम्हारे साथ इंसाफ, जो तुम्हारे ऊपर जुल्म ढाए जाते हैं, वो जुल्म ना हो। देश में सारे मिल जुल के रहे, देश का विकास हो, देश की महंगाई ख़त्म हो, देश की बेरोज़गारी ख़त्म हो, देश की महंगाई ख़त्म हो, ये ज़रूरी हो गया हमारे लिए। इसलिए हम जितना हो सकता हमसे कोशिश कर रहे हैं और इन चीज़ों को दूर करने के लिए और इनकी हाल हकीकत आप लोगों के सामने रख रहे हैं। आप लोगों को बता रहे हैं, देखो, जो तुमने गलती की है वो गलती को दोहराओ मत। जो गलती की है वो गलती की तौबा मांगो, अपने गुनाह की तौबा करो और वो गलती को दोबारा दोहराओ मत। बहरहाल, बहरल कैफ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरकरार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए और अपने इस भाई को भी दुआओं में याद रखिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।